लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक अपने आधार कार्ड से आपका पैन कार्ड को नहीं जोड़ा है तो अब आपका पैन कार्ड अमान्य हो सकता है, आपका पैन कार्ड रिजेक्ट हो सकता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अपने पैन कार्ड से आधार कार्ड को जोड़ने के लिए आपको क्या करना होगा। ये बिल्कुल सिंपल है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अगर 31 दिसंबर तक आपने अपने पर्मानेंट अकाउंट नंबर यानी पैन नंबर को आधार कार्ड के साथ नहीं जोड़ा तो यह अमान्य हो जाएगा। यह जानकारी सरकार की ओर से जारी की गई है। मौजूदा समय में पैन कार्ड का इस्तेमाल आईटीआर रिटर्न फाइल करने के दौरान किया जाता है। आपको बता दें कि वित्त विधेयक में संशोधन के माध्यम से सरकार ने 1 जुलाई से टैक्स रिटर्न के लिए टैक्स रिटर्न फाइल करने के लिए आधार कार्ड का ज़रूरी करने का प्रस्ताव रखा है। आधार कार्ड को पैन कार्ड का आवेदन करने के लिए भी ज़रूरी बनाया गया है, जिसका इस्तेमाल प्रमुख तौर पर बैंक अकाउंट खोलने के लिए किया जाता है। तो हम आपको बताने जा रहे हैं कि आधार की आधिकारिक यानी ऑथराइज वेबसाइट के मुताबिक आपको क्या करने की ज़रूरी ज़रूरत है। सबसे पहले आपको आयकर विभाग की यानी इनकम टैक्स विभाग की ई फाइलिंग वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पे खुद को आपको रजिस्ट्रेशन करना है। यदि आप वहाँ पे पहले से ही रजिस्टर्ड हैं, पहले से ही पंजीकृत हैं, तो अपना आईडी पासवर्ड और आप कोड डालकर उस साइट में आप साइन इन कर सकते हैं। जब आप एक बार साइट में साइन इन करेंगे तो आपको यूआईडी से आपके पेन को जोड़ने के लिए एक विंडो खुलेगी और वहाँ से सारे जो डिटेल्स है वो ऑटोमेटिक दिखना, दिखने लगे कि आपको इसमें क्या-क्या डालना है। आपको जो भी इन्फॉर्मेशन वो आपको मांगते हैं वो इन्फॉर्मेशन आपको देते जाना है और उसके साथ से जो है ना उस इन्फॉर्मेशन को आप सत्यापित करेंगे, उसको बताएंगे कि हाँ ये सही है और आप मैच करेंगे कि जो भी इन्फॉर्मेशन आपकी आधार कार्ड के साथ है और वही पैन कार्ड में है। जब भी आप इस इन्फॉर्मेशन को मैच कर रहे हैं तो उसके बाद आप आपका आधार नंबर टाइप करें, उसके बाद आप लिंक नाउ का बटन क्लिक करें। जैसे ही आप लिंक नाउ का बटन क्लिक करेंगे तो कुछ ही सेकंड के अंदर आपके पैन कार्ड और यूआईडी दोनों ही जुड़ जाएंगे और उसके बारे में आपको एक इन्फॉर्मेशन आपकी स्क्रीन पर आएगी। यदि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है आपके आधार कार्ड के हिसाब से नहीं है तो आप एक प्रमाण पत्र जमा करें कि इसमें डेट ऑफ बर्थ गलत है या इसमें एड्रेस गलत है या इसमें फादर्स नेम गलत है, तो उसके हिसाब से आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल है। इनकम टैक्स की फाइल पे जाना है, अपने आप को रजिस्टर्ड करना है। अगर आप पहले से ही रजिस्टर्ड हैं तो अपनी आईडी पासवर्ड डालना है। वहाँ पे एक ऑप्शन आएगा लिंक नाउ, आपको वहाँ पे इन्फॉर्मेशन चेक करना है कि इन्फॉर्मेशन जो भी वहाँ दिख रही है वो इन्फॉर्मेशन सही है गलत है। अगर सही है तो लिंक नाउ पे क्लिक करना और अगर गलत है तो आप वहाँ पे ये भी उनको इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं कि ये मेरा इसमें फादर्स का नेम गलत है या मेरी डेट ऑफ बर्थ गलत है। दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।